रेडियो कांथिपूर, रेडियो राष्ट्रको बीजई, साउथ हैम्टन eller crystal पारे, सता चेंह Łजप सकर नर्विज को बराबरी नमस्कार कंति पूर डायरी का साथ मा साथिक केसुरम दिवा अभसमाचार विस्तार अbn सातारूर नेक पामा सभा मुक्चान प्रक्रिया पेज़ी लो वनेको छ बालवाटा रिष्टित प्रधानमंद्र निवास मा बिहान बसे को सचिवालाई बैठक मा छल्फल भाय पनी समय अभा मा ठोस निडे करना नसकी एकुम हासाची बिशनु पवडेले जानकारी दिनु फवयो बोली सम्म सबामुक चयन गर्ने गरी समसद सचिवालाई ले तयारी घरे पनी सबामुक कसलाई चयन गर्ने फन्ने बिशेमा सतार्व दल्मा सहमाती हुना नसके पसी प्रतनी दी सबाब बैठक आगामी सोर गते सम्मा का लागी इस्तोगीत फवयो को सबामुक पतक लागी समस पद आफरूले पाउनु परने अधेक्षी पुस्पकमल दाहल पक्षे कोड़ान कायमेशा। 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 अधेक्षी पुस्पकमल दाहल पक्षे कोड़ान कायमेशा। अधेक्षी पुस्पकमल दाहल पक्षे कोड़ान कायमेशा। तरह पाटीरे जिला अधिवेशन सक्ना 15 पुस्पमको समय सिमात तोके कुछा। सिसुहरुमा हुने पातोलो दीशा लागने समस्या का लागी लगाउने वनियेको रोटा भाईरस खोब कारिक्रम अनिश्चित वनियेको सा। संदोहेजार सत्रमा सरकारली रोटा भाईरस समन्ती प्रस्थाप स्वेकार गरदे संदोहेजार अठारको अन्ते सम्मामा कारिक्रम संचारान का लागी अनुमती दियेको थियो। अर्थात 96 नेपाली रोपेयां खर्च होने विश्वा खोब संधी मा उल्लेक सा। कांथिपूर डायरी मा अब ब्रेक का पालो। कांथिपूर डायरी मा अब अंत्राष्टे प्रसंग अमेरिका मा संदोहेजार उन्नाइस मा सबई भंदा बड़ी सामुही खत्या भईको एक तथ्यांक जारी फईको शा। संदोहेजार उन्नाइस मा भईका एक चालीस कट्नामा दोई से घार जना कुम्रित भईको शा। संदोहेजार उन्नाइस मा अमेरिका को भर्जनिया भीस मा भईको आक्रमर मा बार्र जना कुम्रित भईको थ्यो। अब खेल प्रसंग, घरिलू प्रतियोगिताले हरे खेलकूत को स्तरलाई बड़ावा दी रहा को हुँँछा प्रतियोगिताको संख्या इसको कुसल बेवस्थापन संगई इसले पार्ने सकरात्मक प्रभाबले नेपाली खेलकूत को गती बड़्दो करमा रहा को सा इसले खेलकूत का माधिम बाच नेपाल मा भित्रिये का बिक्रिती पनी समना अंतर अवस्थामेशन दोहरी दे गय का एस्ता बिक्रिती रोक्न सरोकार वाला को ध्यान भाने पुग्न सके को साईना एक रिपोर्ट केई समय अगी घरेलू फूटबल मा देखियेको जस्ताई बिदेसी खेलाडी को वर्क पर्मिट को समस्या पोखरा प्रिमेर लिग करके पीपियल मा पनी दोहरी एको सा फ्रेंचाइज लिग को दोस्तुर संसकरन भव्यता का साथ संपन्न भई रहदा तिसमा सहभागी भई का डिर्दरजन बिदेसी खेलाडी प्रत्योगीता अबदिभर बिना वर्क पर्मिट नेपाल में रहे गानुन बमजीम को स्विकृती नली दुईसाता सम्म नेपाल में रहदा पनी राज्य सम्म्यंत्रले दोहरी दै गयको यस्तु समस्या समाधान मा चासु देखायको सही न हैस्ताई रोकन सरकार वाल निकाय नराम ररी चुकेको र अब ततकाल गमभीर चासु देखाऊनु परने नेपाली कृकेट सपोर्टर सोसाइटी का फाउंडर संजय धरेल बताऊशन। बिदेशी खेलाडी नेपाल मा आयरा बिना पर्मीट प्रत्योगिता खेले को योग पहिलो घटना भने होई न फुटबल का हरेक प्रत्योगिता हरुमा पनी येस्तो अवस्ता बारं बार देखी देया आयकुषा ये अवस्ता आउनुमा राज्य संगई आयजग को भूमेका पनी उत्ती कई रहायकुषा तर राष्ट्योगित टोली का कप्तान समेत रहायका पीपेल आयजग कमिटी का सतस्या ग्यानेन रा मल्ला पेसलाई स्वभाविक अवस्ता मान्छन नेपाल माहुने प्रतो गिता हरो छोटो समय का लागी हुने भॉय गैले पनी आजग को ध्यान तेस Τरफ जानन न सके को मल्ला को भनाई सा लामो सीजन को प्रतो गिता हुने भॉय तेसमा सुधार हुने उनको तर्गशा इश बारे घरिलू क्र्केट को तालुक निकाय नेपर क्र्केट संग कियान ले पनी चासू राखनो परने हो तरक्यान संगै अंत्रवाश्टु क्रिकेट परीशथ आई सिसी बाता मौन्यता सम लिएको पीपियल लमा सहभागी बिडेसी खिलारी को प्रकुरिया का जाहिमा क्यांगा पतादीकारी ले अन्नो बिग्यता प्रकाट गरे आपनो टुली मा रहेका बिदे सी खेलाडी आगमन को प्रक्रिया का विशायमा टुली का कपतान पनी एसत यवस्तामा रहेका सन पीपियल को उपविज mRNA पने को बिरातनको टाइटन्स का कपतान प्रदीप नेपाली खेलकु चेत्र को बिकास र बिस्तार मा येसता लीग अपरी हार्याता संख्यात्मक र गुणात्मक दुबई रुपमा आवसेक सा तरा येस पाता निस्तकदाई गाय का बिक्रिती र समस्या रुकन पनी उत्तिकाई जरूरी भई सकेको सा इसका लागी राज्यका कानू निर्माता संगई सरुखार बाला निकायले अहीले बाता नहीं सोचने की रेजियो कांतिपूर का लागी प्रकास पाठक पोखरा गोल करदाई मैन उनाटेट लाई दुई सुन्ने का अग्रता दिलाए लेस्तर सिटी ले पनी उएस्ट हाम लाई हराउदे पहिलो इस्तान को लिबर्पूल संग को अंकर दूरी दस मा पुरायको सा चाली सव मिनेट मा केले ची यहानो चोले गोल करदाई लेस्तर सिटी ला गोल करदाई ले बनमाउथ लाई दुई सुन्ने ले न्युकेसर उनाइटेट ले एवटान लाई दुई एक ले वाडपूर ले एस्तरन भीला लाई तिन सुन्ने ले हराई साउथ हाम्टन रा क्रिस्टल पालेस ले एक एक रतटन हाम हर्ट्सपर्ड र नर्वीज सिटी दुई दुई को बराबरी करतेई अंक बारेका छन।